अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे विंशः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। सङ्कल्पपुरुषस्त्वेष यद्यत् कल्पयति स्वयं तत्तथा तादृशं पञ्चभूतात्मा भवतीव खम्। सर्वं राम जगज्जातं तत्सङ्कल्पं विदुर्बुधाः। तादृग्रूपं पञ्चकात्मविषयोन्मुखमाततम्। जगत्पदार्थसार्थस्य विराट् सर्वस्य कारणं कारणेन समान्येव कार्याणि च भवन्त्यतः। यथैष स विराडेव विराट् प्रत्येकमात्मनि स्वसंविदि प्रसरति बोधवान्नत्वबोधवान्। आसरीसृपमारुद्रमेवमभ्युदितो भ्रमः। अणावप्यद्रिविस्तारो बीजकोश इव द्रुमः। आसरीसृपमारुद्रं विराट् प्रत्येकमात्मनि पराणावप्यनन्तात्मबोधतो न त्वबोधतः। यादृगेव विराडात्मन्येष विस्तार आगतः। तादृगेवेह सर्वस्मिन्नणुमात्रेऽपि भूतके। परमार्थेन न स्थूलं न सूक्ष्मं किञ्चन क्वचित्। यद्यथा विततं यत्र तत्तथाश्वनुभूयते। मनश्चन्द्रमसो जातं मनसश्चन्द्र उत्थितः। जीवाज्जीवोऽथ वैकैषा सत्ता द्रवजलाङ्गवत्। शुक्रसारं विदुर्जीवं प्रालेयकणसन्निभम् आनन्दोऽचलसन्दोहस्तत एव प्रवर्तते।
तं चेतति तदाभासं पूर्णमात्मस्थमात्मना। तत्र तन्मयतां धत्ते तेन तन्मयरूपिणी। जीवसंविदथैषान्तर्यदुपायाति पञ्चतां न तत्र कारणं किञ्चिद्विद्यते न च कार्यता। प्रतियोगिव्यवच्छित्तेरभावात् स्वस्वभावयोः स्वभावोक्तिर्न चैवात्र भवत्यर्थानुसारिणी। जीवो जीवत्वमेव स्वजीवत्वादेव च स्वतः। अन्तस्त्वेन बहिष्ट्वेन दृश्यते न च वायुवत्। नीहारेणेव संवीतश्चेत्यवस्तुपरायणः। जात्यन्ध इव पन्थानं मारुतात्मा न पश्यति। जगज्जृम्भिकया जीवः स्वमैक्यं द्वित्वमास्थितः। स्पन्दशक्त्येव पवना आवृतात्मा न पश्यति। अज्ञानस्य महाग्रन्थेर्मिथ्या वेद्यात्मनो सतः। अहमित्यर्थरूपस्य भेदो मोक्ष इति स्मृतः। व्यपगतघनचेतनः समन्तादहमिति नूनमबुध्यमान आस्व। अनविध घनचेतनैकरूपः। क्षितसदसत् सदसत् सदोदितश्च। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे जीवनिर्वाणयोगोपदेशो नाम विंशः सर्गः। अथ एकविंशः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच।
ज्ञानिनैव सदा भाव्यं राम न ज्ञानबन्धुना। अज्ञातारं वरं मन्ये न पुनर्ज्ञानबन्धुताम्। श्रीराम उवाच। किमुच्यते ज्ञानबन्धुर्ज्ञानी चैव किमुच्यते? किं फलं ज्ञानबन्धुत्वे? ज्ञानित्वेऽपि च किं फलम्? श्रीवसिष्ठ उवाच। व्याचष्टे यः पठति च शास्त्रं भोगाय शिल्पिवत्। यतते न त्वनुष्ठाने ज्ञानबन्धुः स उच्यते। कर्मस्पन्देषु नो बोधः फलितो यस्य दृश्यते। बोधशिल्पोपजीवित्वाज्ञानबन्धुः स उच्यते। वसनाशनमात्रेण तुष्टाः शास्त्रफलानि ये जानन्ति ज्ञानबन्धूंस्तान् विद्याच्छास्त्रार्थ शिल्पिनः। प्रवृत्तिलक्षणे धर्मे वर्तते यः श्रुतोचिते। अदूरवर्तिज्ञानत्वाज्ञानबन्धुः स उच्यते। आत्मज्ञानं विदुर्ज्ञानं ज्ञानान्यन्यानि यानि तु तानि ज्ञानावभासानि सारस्यानवबोधनात्। आत्मज्ञानमनासाद्य ज्ञानान्तरलवेन ये सन्तुष्टाः कष्टचेष्टं ते ते स्मृता ज्ञानबन्धवः। ज्ञानादितज्ञेयविकासशान्त्या विना न सन्तुष्टधियेह भाव्यम्। त्वं ज्ञानबन्धुत्वमुपेत्य राम। रामस्व मा भोगभवामयेषु।
अत्राहारार्थं कर्म कुर्यादनिन्द्यम्। कुर्यादाहारं प्राणसन्धारणार्थम्। प्राणाः सन्धार्यास्तत्त्वजिज्ञासनार्थं तत्त्वं जिज्ञास्यं येन भूयो न दुःखम्। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे उत्तरार्धे ज्ञानविचारो नाम एकविंशः सर्गः। अब आगे इस Yoga Vasistha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के उत्तरार्ध के बीसवें और इक्कीसवें सर्ग में सबसे पहले जगत की संकल्प रूपता का निरूपण किया गया है। इसके बाद अन्यथा दर्शन रूप जीव भाव तथा अहम भावना रूप महाग्रंथि के भेदन से ही मोक्ष की प्राप्ति का कथन किया गया है। और अंत में ज्ञान बंधु के लक्षणों का वर्णन किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे श्री राम, यह पंचभूतात्मा संकल्प पुरुष अर्थात विराट पुरुष स्वयं जैसा जैसा संकल्प करता है, वह ब्रह्मरूप आकाश भी वैसा ही प्रतीत होने लगता है। अतः विद्वान पुरुष समस्त जगत को विराट पुरुष का एक संकल्प ही मानते हैं। वास्तव में कहीं कोई वस्तु न तो स्थूल है और न सूक्ष्म ही है। भ्रम से जहाँ जिस प्रकार की कल्पना का विस्तार होता है, वहाँ तत्काल वैसा ही अनुभव होने लगता है। मन चंद्रमा से उत्पन्न हुआ है और चंद्रमा मन से उत्पन्न हुआ है। जैसे कुहरे से आच्छादित हुई वस्तु का यथार्थ ज्ञान न होकर विपरीत ज्ञान होता है, उसी तरह अज्ञान से आवृत आत्मा का भी यथार्थ ज्ञान न होकर जो अन्य प्रकार से देखना या समझना है, वही जीव का स्वरूप है।
इसीलिए विषयात्मक वस्तुओं में उसकी प्रवृत्ति होती है। वह प्राण और इंद्रिय आदि जड़ वस्तुओं से तादात्म्य भाव को प्राप्त होकर अपने यथार्थ स्वरूप को उसी प्रकार नहीं देख पाता, जैसे कोई जन्मांध मनुष्य मार्ग नहीं देख सकता। जगत के रूप में बड़ी हुई इस अविद्या शक्ति से आवृत होकर जीव अपने अद्वैत स्वरूप में ही दृष्टा और दृश्य आदि द्वैत की कल्पना करके उसमें अभिनिवेश अर्थात सुदृढ़ आग्रह करके बैठता है। जैसे वायु स्पंद शक्ति से आवृत होती है, उसी तरह उस अविद्या शक्ति से आच्छादित हुआ यह जीव अपने यथार्थ स्वरूप को नहीं देख पाता। अज्ञान की सबसे बड़ी गांठ है अहम भावना, और वह मिथ्या विषयभूत और असत है। उसका जो भेदन है, उसी को तत्वज्ञ पुरुषों ने मोक्ष कहा है। हे श्री राम, मनुष्य को सदा ज्ञानी ही होना चाहिए, ज्ञान बंधु नहीं। मैं अज्ञानी को अच्छा समझता हूँ, परंतु ज्ञान बंधु को अच्छा नहीं समझता। श्री राम जी ने पूछा, हे मुने, यह ज्ञान बंधु किसे कहते हैं और ज्ञानी कौन बताया जाता है? ज्ञान बंधु होने का क्या फल है और ज्ञानी होने पर कौन सा फल प्राप्त होता है? श्री वशिष्ठ जी ने कहा, हे रघुनंदन, जैसे शिल्पी जीविका के लिए ही शिल्प कला को सीखता है, उसी प्रकार जो मनुष्य केवल भोगोपार्जन के लिए ही शास्त्रों को पढ़ता है और उनकी व्याख्या करता है, किंतु स्वयं शास्त्र के कथनानुसार अनुष्ठान में लगने का प्रयत्न नहीं करता, वह ज्ञान बंधु कहलाता है। शास्त्रों के अभ्यास से जिसे शाब्दिक बोध तो प्राप्त हो गया है, परंतु विनाशशील भोग व्यवहारों में उनसे वैराग्य आदि के रूप में उस बोध का कोई फल दिखाई नहीं देता।
उसका वह बोध केवल एक शिल्प है। तत्वज्ञान की कथा कहकर दूसरों को ठगने के लिए चातुर्यपूर्ण एक कला मात्र है और उस कला से केवल जीवन निर्वाह मात्र करने वाला होने के कारण वह पुरुष ज्ञान बंधु कहलाता है। जो केवल भोजन और वस्त्र मात्र से संतुष्ट होकर भोजन आदि की प्राप्ति को ही शास्त्राध्ययन का फल समझते हैं, वे शास्त्रों के अर्थ को शिल्पकला के रूप में धारण करने वाले हैं। ऐसे पुरुषों को ज्ञान बंधु जानना चाहिए। तत्वज्ञ पुरुष परमात्म ज्ञान को ही ज्ञान मानते हैं। उससे भिन्न जो दूसरे दूसरे ज्ञान हैं, वे तो ज्ञानाभास मात्र हैं, क्योंकि उनके द्वारा सार तत्व अर्थात परब्रह्म परमात्मा का बोध नहीं होता। जो परमात्मा ज्ञान को न पाकर अन्य प्रकार के ज्ञान लेश की प्राप्ति से ही संतुष्ट होकर लौकिक सुख के लिए कष्ट साध्य चेष्टाएँ किया करते हैं, वे ऐसे पुरुष ज्ञान बंधु माने गए हैं। मनुष्य को चाहिए कि इस संसार में आहार की प्राप्ति के लिए शास्त्रानुकूल अनिंद्य कर्म करें और आहार भी उतना ही करें जितने से प्राणों की रक्षा हो सके, और प्राण रक्षा भी तत्वज्ञान की प्राप्ति के लिए ही करें, और तत्वज्ञान की इच्छा सबके लिए अत्यंत आवश्यक है, जिससे फिर कभी जन्म मरण आदि दुखों की प्राप्ति न हो। बहुत ही सुंदर श्लोक है। अत्राहारार्थम कर्म कुर्यात् अनिंद्यम। आहार प्राप्ति के लिए अनिंद्य कर्म करें। कुर्यादाहारम प्राण संधारणार्थम। और आहार केवल जीवन धारण के लिए, प्राण धारण के लिए जितना उपयोगी है उतना ही करें।
प्राणासंधार्यास्तत्त्वजिज्ञासनार्थम। और तत्व की जिज्ञासा के लिए प्राणों को धारण करना चाहिए। और तत्व जिज्ञासा किस लिए? तत्त्वं जिज्ञास्यम येन भूयो न दुखम। तत्व की जिज्ञासा इसलिए करनी चाहिए जिससे पुनः यह जन्म मरण रूपी संसार भ्रांति का दुख प्राप्त न हो, इसलिए तत्व की जिज्ञासा करनी चाहिए। अत्राहारार्थं कर्म कुर्यादनिन्द्यं कुर्यादाहारं प्राणसन्धारणार्थं प्राणासन्धार्यास्तत्त्वजिज्ञासनार्थं तत्त्वं जिज्ञास्यं येन भूयो न दुःखम्। कुरुते गङ्गासागरगमनं व्रतपरिपालनम् अथवा दानम्। ज्ञानविहीनः सर्वमतेन भजति न मुक्तिं जन्मशतेन।